नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel career point पर में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आए gk के टॉप 50 क्वेश्चन जो आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए। अगर आप तैयार करें RRB group D, NTPC C two, UP लेखपाल सभी एग्जाम्स के लिए, ऑल इंडिया competitive exams के लिए हमारी क्लास रहेगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ, ठीक है। और जो भी यहाँ पर आज पहली बार आए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर दोस्तों आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन किया है तो पीडीएफ के लिए आप लोग Career Point Telegram Channel को ज्वाइन करेंगे, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिएगा दोस्तों आज की इस क्लास को शुरू करते हैं, देखते हैं आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन।
चलिए फ्रेंड्स फटाफट कमेंट करिएगा राइट आंसर। पहला क्वेश्चन है, भगत सिंह ने कब असेंबली हॉल में बम फेंका था? आप लोग बताएंगे जल्दी से। भगत सिंह ने कब असेंबली हॉल में बम फेंका था? सही आंसर होगा उन्नीस सौ उनतीस में। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा, 1929 में असेंबली हॉल में भगत सिंह ने बम फेंका था, याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग ने पहली बार कब पाकिस्तान के निर्माण की मांग रखी थी? आप लोग बताएंगे जल्दी से। मुस्लिम लीग ने पहली बार कब पाकिस्तान के निर्माण की मांग रखी थी? इसका सही आंसर क्या होगा? चलिए देखिए, 1940। ऑप्शन सी 1940 आपका सही आंसर होगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे? आप लोग बताएंगे फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिल रहा है आप सभी का। फ्रेंड्स सभी से रिक्वेस्ट है, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो वीडियो को लाइक करेंगे, अपने अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जो आपसे जुड़े हुए हैं, जिन जो आपके साथी हैं जो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करें, उन सभी के साथ इस वीडियो के लिंक को फटाफट शेयर कर दीजिए एक बार। देखिए कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे फ्रेंड्स? सही आंसर हो जाएगा पैट्रिक लॉरेंस। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा, पैट्रिक लॉरेंस कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, आज़ादी के पूर्व प्रथम स्वाधीनता दिवस कब मनाया गया था? आप लोग बताएंगे जल्दी से। आज़ादी से पहले स्वाधीनता दिवस कब मनाया गया था? सही आंसर होगा यहाँ पे देखिएगा, सही हो जाएगा 1930 में। 1930 में आज़ादी से पहले फ्रेंड्स देखिएगा प्रथम स्वाधीनता दिवस मनाया गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम को कब अपनाया गया? भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम को कब अपनाया गया था? सही आंसर होगा यहाँ पे उन्नीस सौ बावन में। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा, 1952 में भारत में परिवार नियोजन कार्यक्रम को अपनाया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय सांख्यिकी संस्थान कहाँ पर स्थित है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। भारतीय सांख्यिकी संस्थान कहाँ पर स्थित है? चलिए देखिए, सही आंसर हो जाएगा कोलकाता में। ऑप्शन सी कोलकाता आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, किस देश को वनों का देश कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट कमेंट करिएगा राइट आंसर। सही आंसर क्या होगा आप लोग बताएंगे जल्दी से। किस देश को वनों का देश कहा जाता है? सही आंसर होगा कांगो देश को वनों का देश कहा जाता है फ्रेंड्स। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा कांगो। अगला क्वेश्चन है, ज्वालामुखी के मुख को क्या कहा जाता है? फ्रेंड्स कई बार एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, फटाफट कमेंट करिए। ज्वालामुखी के मुख को क्या कहा जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से क्या कहा जाता है। सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे क्रेटर, ऑप्शन ए क्रेटर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से भारत की कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। सही आंसर होगा यहाँ पे ताप्ती नदी जो है वो डेल्टा नहीं बनाती है फ्रेंड्स। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। बाकी सभी जो है गंगा, कृष्णा, गोदावरी, याद रखिएगा गंगा, कृष्णा, गोदावरी तीनों नदियां जो है वो डेल्टा बनाती है। लेकिन फ्रेंड्स ताप्ती, ताप्ती एक ऐसी नदी है जो कभी डेल्टा नहीं बनाती है, तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन देखिए, जो नदी डेल्टा नहीं बनाती उसके मुहाने को क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? फटाफट कमेंट करिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। जो नदी डेल्टा नहीं बनाती है उसके मुहाने को क्या कहा जाता है? देखिएगा सही आंसर होगा यहाँ पे एस्चुरी कहा जाता है फ्रेंड्स। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। जो नदी डेल्टा नहीं बनाती उनके मुहाने को कहा जाता है एस्चुरी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, जितना हो उसके शेयर करिए, जितने भी आपके पास स्टडी ग्रुप हैं उन सभी जगह शेयर जरूर करिएगा। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, चट्टानों में गर्म तथा तरल पदार्थ क्या कहलाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, चट्टानों में गर्म तथा तरल पदार्थ क्या कहलाता है? सही आंसर होगा मैग्मा। ऑप्शन डी आपका सही आ जाएगा। चट्टानों में गर्म और तरल पदार्थ जो पाया जाता है उसको मैग्मा बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया फ्रेंड्स, एग्जाम के अंदर काफ़ी बार पूछा गया है। देखिए उत्तरी अमेरिका के घास के मैदान क्या कहलाते हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से। उत्तरी अमेरिका के घास के मैदान क्या कहलाते हैं? जो नए बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना। देखिए सही आंसर होगा यहाँ पे प्रेरी कहा जाता है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। उत्तरी अमेरिका के घास के मैदान जो होते हैं उनको प्रेरी कहा जाता है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अफ्रीका के उष्ण घास के मैदान को क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? फटाफट कमेंट करिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये वो क्वेश्चन है फ्रेंड्स जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। इन क्वेश्चन के अंदर जो है बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं, तो आंसर फटाफट कमेंट करिएगा अच्छे से सोच के। अफ्रीका के उष्ण घास के मैदान को क्या कहा जाता है? सवाना कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, सवाना। अगला क्वेश्चन देखिए, अफ्रीका के शीतोष्ण घास के मैदान क्या कहलाते हैं? फटाफट कमेंट करिएगा। अफ्रीका के शीतोष्ण घास के मैदान क्या कहलाते हैं? सही आंसर होगा वेल्ड्स कहलाते हैं फ्रेंड्स। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, वेल्ड्स। नेक्स्ट देखिए, ध्वनि तरंगें किस माध्यम से चल सकती हैं? आप लोग बताएंगे, फटाफट कमेंट करेंगे। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला आप सभी का, अच्छा रिस्पॉन्स देने के लिए सभी का धन्यवाद। वीडियो को लाइक करने वालों का धन्यवाद। देखिएगा, ध्वनि तरंगें किस माध्यम से चल सकती हैं फ्रेंड्स? सही आंसर होगा ठोस तथा गैस दोनों माध्यम में चल सकती हैं। ठोस और गैस जो होती हैं उन सभी के अंदर ध्वनि तरंगें चल सकती हैं। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किससे होकर गुजरने पर प्रकाश की गति न्यूनतम होगी? किससे होकर गुजरने पर प्रकाश की गति न्यूनतम होगी? आप लोग बताएंगे जल्दी से। सही आंसर होगा, चलिए देखिए, कांच से गुजरने पर प्रकाश की गति न्यूनतम होगी। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। याद रखिएगा, कांच से गुजरने पर प्रकाश की गति जो होगी वो न्यूनतम होगी। अगला क्वेश्चन देखिए, आवर्त सारणी का सबसे बड़ा आवर्त कौन सा होता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आ गया है, फटाफट कमेंट करिए। केमिस्ट्री के अच्छा क्वेश्चन है ये। आवर्त सारणी का सबसे बड़ा आवर्त कौन सा होता है? सही आंसर होगा छठा आवर्त। ठीक है, याद रखिएगा, छठा जो आवर्त होता है वो आवर्त सारणी का क्या होता है? सबसे बड़ा आवर्त होता है। तो ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आवर्त सारणी का सबसे छोटा आवर्त कौन सा होता है? फटाफट कमेंट करिएगा। वहां पे बात हो रही थी बड़े आवर्त की, तो छठा था। अब बताइएगा फ्रेंड्स, छोटा आवर्त कौन सा होता है? कौन सा होता है? पहला आवर्त होता है ना, वही सबसे छोटा आवर्त होता है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, पहला आवर्त आवर्त सारणी का सबसे छोटा आवर्त होता है। नेक्स्ट देखिए, गर्दन में कशेरुकी की संख्या कितनी होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, गर्दन में कशेरुकी की संख्या कितनी होती है? कितनी होती है? सही आंसर होगा सात। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, सात होती है गर्दन में कशेरुकी की संख्या। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय गीत सर्वप्रथम कब गाया गया? राष्ट्रीय गीत सर्वप्रथम सबसे पहली बार राष्ट्रीय गीत कब गाया गया था? फटाफट कमेंट करेंगे आप लोग। सही आंसर होगा 1896 में। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, अठारह सौ छियानवे में राष्ट्रीय गीत सबसे पहली बार गाया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, देश में आपातकाल अब तक कितनी बार लागू हुआ? देश में आपातकाल अब तक कितनी बार लागू हुआ था? सही आंसर होगा, चलिए देखिए, तीन बार। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। फटाफट कमेंट करिएगा फ्रेंड्स, सन कौन कौन सी थे आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपातकाल में अब तक जो है हमारे देश में तीन बार लागू हुआ है, कब लागू हुआ था वो आप लोग को कमेंट करके जरूर बताएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, अंतर्राज्यीय परिषद की बैठक वर्ष में कितनी बार होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है एग्जाम के लिए, फटाफट कमेंट करिए। अंतर्राज्यीय परिषद की बैठक वर्ष में कितनी बार होती है? सही आंसर क्या होगा? चलिए देखिए, तीन बार होती है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। तीन बार अंतर्राज्यीय परिषद की बैठक वर्ष में होती है, साल में तीन बार होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, अरुण ग्रह की खोज किस वर्ष हुई थी? आप लोग बताएंगे जल्दी से, बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है। अरुण ग्रह की खोज कब की गई थी? और जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करेंगे, अपने अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। जो नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेंगे। देखिएगा क्वेश्चन, अरुण ग्रह की खोज कब हुई थी? सत्रह सौ इक्यासी में, सेवनटीन एट्टी वन। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है? सही आंसर होगा साढ़े तेईस डिग्री। तेईस सही एक बटे दो आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन बी राइट आंसर। ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, एशिया का सबसे कम जनसंख्या वाला देश कौन सा है? एशिया का सबसे कम जनसंख्या वाला देश कौन सा है? कौन सा? मालदीव है फ्रेंड्स। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, मालदीव। नेक्स्ट देखिए, वह कौन सा महाद्वीप है जहां एक भी मरुस्थल नहीं है? फटाफट कमेंट करिएगा सही आंसर। देखिए कौन सा जाएगा, यूरोप एक ऐसा महाद्वीप है फ्रेंड्स जहां एक भी मरुस्थल नहीं है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। काफ़ी बच्चे जो है ऑस्ट्रेलिया को चूज करते हैं, ये रॉन्ग हो जाएगा फ्रेंड्स, याद रखिए यूरोप महाद्वीप में एक भी मरुस्थल नहीं है। नेक्स्ट देखिए, द्वीपीय महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? द्वीपीय महाद्वीप किस महाद्वीप को कहा जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। नेक्स्ट देखिए, आइसलैंड की संसद को क्या कहा जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, आइसलैंड की संसद को क्या कहा जाता है? सही आंसर होगा एल्थिंग कहा जाता है। ऑप्शन ए एल्थिंग सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रिटेन का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? ब्रिटेन का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। सही आंसर होगा गुलाब का फूल। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। ब्रिटेन का राष्ट्रीय चिन्ह कौन सा है? गुलाब का फूल है। नेक्स्ट देखिए, बरनामा किस देश की समाचार एजेंसी है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, बरनामा किस देश की समाचार एजेंसी है? सही आंसर हो जाएगा Malaysia. Option A right answer. Next देखिए, ओटावा किस नदी के किनारे स्थित है? फटाफट कमेंट करेंगे, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आप सभी का। देखिएगा ओटावा किस नदी के किनारे है? सेंट लॉरेंस नदी के। ऑप्शन ए सेंट लॉरेंस नदी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, आंध्र प्रदेश राज्य की स्थापना कब की गई? आप लोग बताएंगे जल्दी से, आंध्र प्रदेश राज्य की स्थापना कब की गई? सही आंसर होगा उन्नीस सौ तिरपन में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, याद रखिए उन्नीस सौ तिरपन में, 1953 में आंध्र प्रदेश राज्य की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट देखिए, भारत का प्रथम प्रक्षेपास्त्र कौन सा है? भारत का प्रथम प्रक्षेपास्त्र कौन सा है? कौन सा? पृथ्वी। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, पृथ्वी भारत का प्रथम प्रक्षेपास्त्र है। नेक्स्ट देखिए, अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके इस बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, सब्सक्राइब करके चैनल को। देखिए, काराकोरम दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? काराकोरम दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? सही आंसर होगा जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश हो गया फ्रेंड्स, राज्य नहीं रहा है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। जो 370 धारा थी उसको तोड़कर क्या किया गया, इसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। तो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के अंदर काराकोरम दर्रा है, याद रखिए। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जीवन बीमा निगम एल आई सी की स्थापना कब की गई थी? एल आई सी की स्थापना कब की गई थी? देखिए सही आंसर होगा उन्नीस सौ छप्पन में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, 1956 में एल आई सी की स्थापना की गई थी, भारतीय जीवन बीमा निगम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आर्किमिडीज किस देश की मूल निवासी थे? आप लोग बताएंगे आर्किमिडीज जो थे वो किस देश के मूल निवासी थे, किस देश के थे? सही आंसर होगा ग्रीस देश। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, ग्रीस देश के मूल निवासी थे आर्किमिडीज। नेक्स्ट देखिए, डिगबोई किस लिए प्रसिद्ध है? फटाफट कमेंट करिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। डिगबोई किस लिए प्रसिद्ध है? किस लिए है? पेट्रोलियम के लिए। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, पेट्रोलियम। नेक्स्ट देखिए, भारतीय विषयों को कितने भागों में बांटा गया है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, भारतीय विषयों को कितने भागों में बांटा गया है? सही आंसर होगा तीन भागों में। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, पाकिस्तान का स्वतंत्रता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? फटाफट कमेंट करिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर देंगे सभी साथी। कब मनाया जाता है? चौदह अगस्त को। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। हमसे एक दिन पहले मनाते हैं फ्रेंड्स, याद रखिएगा, हमारे यहाँ पर पंद्रह अगस्त को मनाया जाता है और पाकिस्तान में चौदह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, रविंद्रनाथ टैगोर को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया था? उन्नीस सौ तेरह में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, नाइनटीन थर्टी में रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट देखिए, बजट पूर्व आर्थिक समीक्षा कहाँ पेश किया जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। बजट पूर्व आर्थिक समीक्षा कहाँ पेश की जाती है? सही आंसर होगा लोकसभा के अंदर। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है, लोकसभा में पेश किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के लिए चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? फटाफट कमेंट करिएगा सही आंसर। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के लिए चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? सही हो जाएगा M N Roy. Option A आपका सही हो जाएगा, एम एन रॉय। नेक्स्ट देखिए, महिला यौन लक्षणों को प्रभावित करने वाला हार्मोन कौन सा है? आप लोग बताएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महिला यौन लक्षणों को प्रभावित करने वाला हार्मोन है, देखिएगा कौन? एस्ट्रोजन। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, एस्ट्रोजन राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्लैक हिल, ब्लू हिल तथा ग्रीन हिल नामक पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कहाँ पर हैं? सही आंसर हो जाएगा, चलिए देखिए, संयुक्त राज्य अमेरिका में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर है ब्लैक हिल, ब्लू हिल और ग्रीन हिल नामक पहाड़ियां। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी के अंदर पिघला पदार्थ क्या कहलाता है? आप लोग बताएंगे फ्रेंड्स फटाफट, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पृथ्वी के अंदर पिघला हुआ पदार्थ क्या कहलाता है? सही आंसर होगा मैग्मा कहलाता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, मैग्मा। नेक्स्ट देखिए, वर्ग रहित समाज की संकल्पना किसने की थी? आप लोग बताएंगे जल्दी से, वर्ग रहित समाज की संकल्पना किसने की थी? किसने की थी? कार्ल मार्क्स ने। ऑप्शन सी कार्ल मार्क्स आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नौसेना विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? नौसेना विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? सही आंसर होगा M S Khan. Option C आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, प्रोटियम, ड्यूटेरियम व ट्रिटियम किसके तीन समस्थानिक है? फ्रेंड्स फटाफट कमेंट करेंगे। प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम तीन समस्थानिक है किसके? चलिए देखिए, सही आंसर होगा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के फ्रेंड्स तीन समस्थानिक होते हैं, याद रखिएगा। कौन कौन से होते हैं? पहला प्रोटियम होता है, दूसरा ड्यूटेरियम होता है और तीसरा ट्रिटियम होता है। तीन समस्थानिक होते हैं हाइड्रोजन के, याद रखिए। ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रणजीत सिंह की संरक्षिका का नाम क्या था? आप लोग बताएंगे जल्दी से। रणजीत सिंह की संरक्षिका का नाम क्या था? क्या नाम था? सही आंसर होगा यहाँ पे देखिए सदा कौर। ऑप्शन सी सदा कौर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, और आज का आखिरी क्वेश्चन है, आप लोग बताएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा किस अनुच्छेद से संबंधित है? भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा किस अनुच्छेद से संबंधित है? सही आंसर होगा अनुच्छेद तिरसठ, आर्टिकल 63 से संबंधित है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम सभी जगह। आपका वीडियो को फुल सपोर्ट दीजिए ताकि हम आपको और अच्छी अच्छी वीडियो यहाँ पर प्रोवाइड कर सकें और आप अपने एग्जाम की यहाँ पर बेहतर से बेहतर तैयारी कर सकें। और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा नोटिफिकेशन के लिए। दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर प्रत्येक दिन अपने प्रत्येक क्वेश्चन का टेस्ट देते हैं तो हम आपको गारंटी देते हैं आप यहाँ पर अच्छे से अच्छी तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, तो डेली अपना टेस्ट दीजिएगा। डेली टेस्ट का टाइम है मॉर्निंग में साढ़े सात बजे का। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।